नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम हिंदी का सॉल्व्ड क्वेश्चन पेपर करने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, रस का अनुभव कौन करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पाठक या दर्शक। रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद। काव्य को पढ़ने या सुनने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। रस के चार अंग हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव। अनुभाव को जो है संचारी भाव भी करते हैं और फोर्थ है अव्यभिचारी भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यंजना शब्द शक्ति के कितने भेद माने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दो। व्यंजना के दो भेद हैं, शाब्दी व्यंजना एवं आर्थी व्यंजना। शब्द पर आधारित व्यंजना को शाब्दी व्यंजना कहते हैं और अर्थ पर आधारित व्यंजना को आर्थी व्यंजना कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस रचना में पूर्वापर संबंध नहीं रहता उसे क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुक्तक काव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरणागत कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तत्पुरुष समास। समास शब्द जो है यह दो शब्दों सम और आस से मिलकर बना होता है। सम का अर्थ है संक्षिप्त और आस का अर्थ है कथन, जिसका अर्थ है संक्षिप्त कथन। अर्थात दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को जो है हम समास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यथाक्रम कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरीन्द्र का उचित संधि विच्छेद क्या है? तो इसका राइट आंसर है option number A, Giri plus Indra. Next question है, गत्य विरोध का उचित संधि विच्छेद क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गति प्लस अवरोध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपने बताना है कि भाववाचक संज्ञा क्या है। सती की जो है भाववाचक संज्ञा बनती है सतीत्व। जागरण की, जागना जो है इसकी भाववाचक संज्ञा है जागरण। मिलना की भाववाचक संज्ञा बनेगी मिलाप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटीकोट गवर्नमेंट मुहावरे का उचित हिंदी रूपांतरण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, घर में पत्नी का शासन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीट ब्लैक एंड ब्लू मुहावरे का उचित हिंदी रूपांतरण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बुरी तरह पीटा जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धोती ढीली होना मुहावरे का उचित अर्थ क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजे झाड़कर लिपटना मुहावरे का उचित अर्थ कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बुरी तरह से पीछे पड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उन्हें कुछ दे दो।
सर्वनाम जो है वो शब्द होते हैं जिन्हें हम संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं, जिन्हें हम संज्ञा के स्थान पर यूज़ करते हैं। संज्ञा के स्थान पर यूज़ होने वाले शब्द जैसे मैं, तुम, हम, वे, आप आदि आते हैं। सर्वनाम जो है इसके छह भेद हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम में जो है किसी निश्चित वस्तु का जो है बोध नहीं होता है, जैसे उदाहरण के लिए कोई या कुछ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाक्य में प्रश्नवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वहाँ कौन गा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया ये दोनों किस क्रिया के अंतर्गत आती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सामान्य क्रिया के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह आगे गया में कौन सा क्रिया विशेषण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो मांस नहीं खाता कौन सा एक शब्द इसके लिए उपयुक्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, निरामिष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृतज्ञ का अधोलिखित में से विलोमार्थक शब्द कौन सा है? तो कृतज्ञ का हो जाएगा विलोम शब्द कृतघ्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि का तद्भव रूप क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आग। सभापति का स्त्रीलिंग क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सभानेत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अतिवृष्टि में अधोलिखित में से उपसर्ग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचार या संप्रेषण का लक्ष्य क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, व्यवहार में बदलाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाचन करते समय दो केंद्रों के बीच के विराम को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है option number A, eye span अर्थात दृष्टि विराम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का मूल्यांकन किसके प्रयोग से सर्वोत्तम रूप से किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रक्षेपीय परीक्षण, प्रोजेक्टिव टेस्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पंद्रह वर्ष का छात्र उसी प्रकार का स्वेटर पहनने का शौकीन है जो उसकी शिक्षिका द्वारा पहना जाता है। इस प्रकार का व्यवहार क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पहचान। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।